Namskar Dosto, जय श्री राम। हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हिंदू लड़कियों को तो उनके समाज की तरफ से और उनके परिवार की तरफ से या फिर ये कहें उनके कानून की तरफ से हर तरह से छूट मिली हुई है। वो अपना जीवन साथी जिसे पसंद करना चाहती हैं, जिस समाज से पसंद करना चाहती हैं, जिस पंथ से पसंद करना चाहती हैं, वो कर सकती हैं। उन्हें पूरी छूट है, उन्हें कहीं भी कोई रोक नहीं सकता। हाँ, अगर कहीं ना कहीं उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो उन्हें समझाने की आवश्यकता जरूर पड़ती है, उन्हें समझाया जाता है। लेकिन फिर भी अगर कोई जिद करती है और कहती है कि मुझे आग में कूदना है तो उसे कूदने दिया जाता है, उसे कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि कानून लड़कियों के साथ है। लड़कियों पर किसी भी तरह का दबाव नहीं बनाया जा सकता अगर वो बालिग है तो। लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसा धर्म, एक ऐसा पंथ है जहां पर लड़कियों को हर तरीके से रोकने की कोशिश की जाती है। लड़कियां अपनी मर्जी से अपना जीवन साथी नहीं चुन सकती और यदि वो चुनने की कोशिश करें तो उन्हें डराया धमकाया जाता है, उन्हें मारने की कोशिश की जाती है, उनके ऊपर अत्याचार किया जाता है और इससे भी बुरा अगर कुछ हो सकता है तो वो भी किया जाता है। और सिर्फ यही नहीं कि समाज उनके साथ करता है, उनका खुद का परिवार करता है। लेकिन फिर भी शायद लड़कियां अपनी तरफ से अपनी आजादी पाना चाहती हैं और वो वही कदम उठा भी रही हैं। हम सब जानते हैं कि इस वक्त यूपी के जो हालात हैं, या ये कहें यूपी की जो आ, आ, सरकार है, वो लड़कियों के मामले में बहुत ज्यादा सख्त है। सख्त इन द सेंस कि लड़कियों की रक्षा बहुत अच्छे से करना जानती है। यदि कोई उंगली भी उठाएगा किसी लड़की पर, यदि कोई किसी तरीके से उनको परेशान करने की कोशिश करेगा, तो वहां की पुलिस और वहां की सरकार उन दुष्ट लोगों को छोड़ती नहीं है। ऐसे में अगर कोई लड़की अगर अपनी मर्जी से वहां पर, कोई भी लड़की गांव से निकलकर, शहर से निकलकर अगर अपनी मर्जी से कोई जीवन साथी चुनती है, तो वहां की सरकार हो या वहां की पुलिस या वहां के कोई ऐसे लोग जो संगठन बना के घूमते हैं, हिंदू संगठन हो या कोई और संगठन हो, अगर वो उनका साथ देते हैं तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता। हर तरीके से अगर लड़की बालिग है और अपना जीवन साथी खुद चुनना चाहती है तो उसका अधिकार होता है। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा ghar wapsi के केसेस ज्यादातर यूपी से ही आ रहे हैं, क्योंकि वहां पर लड़कियों को अपना जीवन साथी, अपना जीने की, अपनी पढ़ाई चुनने की पूरी तरह से स्वतंत्रता है, आजादी है। वहां पर कोई उन्हें रोक नहीं पा रहा है। एक समय था जब यूपी में बहुत ज्यादा बुरा हाल था, लेकिन जब से सरकार चेंज हुई है, लोगों ने अपना सही एक निर्णय किया है वोट डालने का, तब से वहां की सरकार लड़कियों के हित के अंदर तो कम से कम बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है। उनके हितों का हर तरीके से सुरक्षित, मतलब सुरक्षित किया जाता है। उनके खिलाफ कोई खड़ा नहीं हो सकता, कोई लड़कियों को छेड़ नहीं सकता, कोई लड़कियों को परेशान नहीं कर सकता। और ऐसे में अगर कोई लड़की ghar wapsi करना चाहती है तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता। अब एक लड़की है जो कि बिजनौर की रहने वाली है, जिसका नाम था निशा।
ये लड़की जो है ये एक अलग से पंथ से यानी कि मुस्लिम पंथ से आती है। ये एक लड़के से प्रेम करती थी जो कि उसका सहयोगी था या ये कहीं उसके साथ काम करता था। पांच साल से इनका प्रेम प्रसंग चल रहा था। इस लड़के का नाम है राजेश। अब क्योंकि जो निशा है वो शुरू से ही हिंदू धर्म को पसंद करती थी, एक तरीके से ये हमेशा से इसकी इच्छा रही थी कि मैं किसी तरीके से हिंदू धर्म की बन जाऊं, क्योंकि उसको वहां के रीति रिवाज, वहां के हर तरीके के तौर तरीके, ये कुछ भी लगा लीजिए, हिंदू धर्म उसको बहुत पसंद था। ये उसमें रहना चाहती थी, उसी तरीके से अपने आप को ढालना चाहती थी। कहीं ना कहीं इनके समाज के अंदर जो कुरीतियां हैं, जो कुप्रथाएं हैं, उसी की वजह से ये भी परेशान थी और उसी वजह से ये हिंदू धर्म को पसंद करती थी। जब ये अपने आसपास की हिंदू लड़कियों को देखती थी कि वो किस तरीके से खुलकर जीती हैं, तो इन्हें भी कहीं ना कहीं ये महसूस होता था कि हमें भी ऐसी आजादी तो चाहिए। कुल मिलाकर इनका एक प्रेम प्रसंग चला जिसका नाम राजेश था। उसके साथ ये रहना चाहती थी, उससे शादी करना चाहती थी। अब होता ये है कि ये अपने परिवार को बताती है, लेकिन इसी बीच में ये एक काम और करती है, अपने हाथ पर राजेश के नाम का टैटू गुदवा लेती है। उस टैटू को देखने के बाद ये अपने घर पर जब इसके पेरेंट्स को पता लगता है, इसके परिवार वालों को पता लगता है, तो उसके जो पिता हैं वो बुरी तरीके से इसके टैटू को, मतलब इसके हाथ को छील देते हैं ब्लेड से। बहुत बुरी तरीके से इसके हाथ को, मतलब उस जगह को छील दिया जाता है। बहुत रोती है, बहुत परेशान होती है। उसके बावजूद ये हार नहीं मानती। उस लड़के से लगातार प्यार करती है और कहती है कि मुझे उससे शादी करनी है। इसके पेरेंट्स मानते नहीं हैं, इसको पीटते हैं, लगातार मारते हैं, बहुत ज्यादा मात्रा में इसको प्रताड़ित किया जाता है। इसको ऊपर हर तरीके से प्रतिबंध लगाया जाता है कि घर से बाहर नहीं निकलेगी। लेकिन मौका देखते ही इसे जैसे ही लगता है ये घर से भाग जाती है, राजेश के साथ घर से भाग जाती है। भागने के बाद ये दोनों बरेली जाते हैं और बरेली में जो आश्रम है वहां पर जाकर अपनी बात रखते हैं और कहते हैं कि मतलब जो जो इनका दोनों जो धर्म है, पंथ है, जो भी है इनका, ये बताते हैं वहां पर जाकर। अब ये सब सुन के वहां के जो गुरुजी हैं वो कहते हैं कि मुझे पहले लड़की का हर तरीके से ghar wapsi करवानी होगी, जो भी पूरा हिंदू संस्कार होता है वो करना होगा। उसी तरीके से हिंदू संस्कार के अनुसार जिस तरीके से भी ghar wapsi करवाई जाती है, जो भी यज्ञ पाठ होता है वो सब करवाया गया और उसके बाद निशा का नामकरण किया गया और ये बन गई राधिका। अब क्योंकि निशा राधिका बन चुकी थी, यानी कि जब ghar wapsi कर चुकी थी, हिंदू बन चुकी थी, तो दोनों का पूरा रीति रिवाज के साथ हर तरीके से विवाह करवाया जाता है।
इन दोनों से बातचीत की जाती है तो ये बताती है कि मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत परेशान थी पहले कि कैसे होगा, मैं जिससे प्रेम करती हूँ मुझे उसी के साथ रहना है, क्योंकि मैं बालिग हूँ, इसीलिए मुझे हर तरीके से जीने का अधिकार भी है। अब आश्रम में पहुंची है तो वहां पर हर तरीके से कानूनी प्रक्रिया भी की जाती है। कानूनी प्रक्रिया के अनुसार जिस तरीके से भी इससे जो रिटर्न में लिखवाना होता है कि इसके परेशान करते हैं इसके पेरेंट्स, इसका परिवार वाले या कोई और भी जो कार्रवाई होती है, वो सारी कार्रवाई भी पूरी करवाई गई। कानूनी प्रक्रिया करवाने के बाद जो इनका विवाह करवाया गया, हर तरीके से इनको खुशियां के लिए आशीर्वाद दिया गया और इससे बात की गई तो इसने बताया भी कि मैं अब बहुत खुश हूं। दोनों दोनों ही खुशी के मारे वहां पर नाचने भी लगे, इतने खुश थे दोनों के दोनों। यानी कि एक तरीके से जो दोनों का संगम हुआ है, दोनों ये कहें कि राजेश तो हिंदू धर्म से था ही, लेकिन वो लड़की जो कहीं ना कहीं परेशान थी और वो ghar wapsi करने के बाद अगर नाचने लगती है तो आप समझ सकते हैं कि वो कितनी खुश हुई होगी, इसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा होगा। आपके क्या विचार हैं, कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।